देखते हैं एग्जाम के व्यू से मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है difference between homeopathic pharmacy and pharmacopoeia. Most IMP question है, एग्जाम में आ सकता है homeopathic pharmacy and homeopathic pharmacopoeia में क्या डिफरेंस है। तो इसको डिफरेंस करने के लिए, इसमें डिफरेंस बताने के लिए हम देखते हैं homeopathic pharmacy, ये हमने लिखा है और ये हमने लिया है फार्माकोपिया। तो सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट जो डिफरेंस है वो होता है डेफिनेशन। तो जो आपने डेफिनेशन पहले पढ़ी है homeopathic pharmacy की एंड जो डेफिनेशन मैंने आपको बताया फार्माकोपिया की, वही पहली हेडिंग है, उसे आप लिख दें। तो सबसे पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो डिफरेंस है वो डेफिनेशन है, ठीक है ना। सभी को पता होना चाहिए homeopathic pharmacy क्या है, एक प्रैक्टिकल पार्ट है, और फार्माकोपिया क्या है, एक थ्योरेटिकल पार्ट है। अभी और आगे बताऊंगा मैं आपको। तो पहले हम देखते हैं डेफिनेशन, बता चुका हूँ मैंने। It is an art and science of collection, combining, preparing, preserving, standardization of drugs and medicine from natural and synthetic source. Natural और सिंथेटिक सोर्स से क्या करना है, कलेक्ट करना है, combining, preparing, preserving, standardization of drugs and medicine, ये आर्ट एंड साइंस है, ठीक है ना। According to homeopathic pharmacopoeia, homeopathic pharmacopoeia के अकॉर्डिंग सब करना है, ठीक है ना। Plus compounding and dispensing of medicine according to prescription of physician, physician के प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग कंपाउंडिंग एंड क्या करना है, हमें डिस्पेंसिंग करना है। ये डेफिनेशन मैं आपको पहले बता चुका हूँ, बिल्कुल वही की वही डेफिनेशन मुझे कॉपी करना है। पहला डिफरेंस हो गया, ठीक है ना। आगे हम देखते हैं फार्माकोपिया में। फार्माकोपिया को हमने क्या डिफाइन किया था, बताया था मैंने। फार्माकोपिया क्या है, एक स्टैंडर्ड बुक है, और ये क्या है, ये सुप्रीम बुक है, सबसे बड़ी बुक है और स्टैंडर्ड बुक है, ठीक है ना। इसमें एग्जैक्टली क्या बताया गया है, scientific fact and logical attitude या लॉजिकल फैक्ट्स बताए गए हैं of rules and regulation of standardization of drug substance. Drug substance के स्टैंडर्डाइजेशन के रूल्स रेगुलेशन का जो साइंटिफिक फैक्ट है, जो लॉजिकल फैक्ट है, वो इसमें बताया गया है, ठीक है ना। एंड डायरेक्शन हमें देता है क्या के बारे में, ड्रग के कलेक्शन के बारे में, ड्रग के कंबाइनिंग के बारे में, प्रिपेयरिंग के बारे में, प्रिजर्विंग के बारे में, स्टैंडर्डाइजेशन के बारे में, कंपाउंडिंग के बारे में, एक्सटर्नल एप्लीकेशन के बारे में, प्रिस्क्रिप्शन राइटिंग के बारे में, पोसोलॉजी के बारे में एंड मोनोग्राफ ऑफ ड्रग, इन सब के बारे में हमें क्या देता है, ये एग्जैक्टली डायरेक्शन देता है। तो ये जो डायरेक्शन है इसे तो हम प्रैक्टिकल फॉर्म में करेंगे, जो इस बुक में लिखा रहेगा वही हम प्रैक्टिकल फॉर्म में करेंगे, ये मैंने आपको बताया। तो जब हम फार्माकोपिया को पढ़ते हैं तो हमें क्या डायरेक्शन मिलता है, ड्रग को कलेक्ट करने का, कंबाइन करने का, प्रिपेयर करने का, प्रिजर्व करने का, स्टैंडर्डाइजेशन करने का, ठीक है ना, कंपाउंडिंग करने का, एक्सटर्नल एप्लीकेशन के बारे में, ठीक है, prescription writing, posology and monographs of drug, ये भी मैं आपको पहले बता चुका हूँ। तो सबसे पहला जो डिफरेंस आएगा, दोनों की डेफिनेशन आपको लिखना है। दोनों की आपको क्या लिखना है, एग्जैक्टली डेफिनेशन जो मैंने पहले बताई है वही की वही यहाँ पर कॉपी करनी है। ठीक, आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट जो डिफरेंस है homeopathic pharmaco homeopathic pharmacy and pharmacopoeia में। पहला डिफरेंस मैंने आपको बताया, दोनों का डेफिनेशन लिख दें आप। सेकंड क्या होता है, ये बता रहे हैं कि homeopathic pharmacy क्या है, आर्ट एंड साइंस है, ठीक है ना। लेकिन फार्माकोपिया क्या है, साइंटिफिक बुक है। क्या है वो, एक साइंटिफिक बुक है। जो homeopathic pharmacy है प्रैक्टिकल पार्ट है, मोस्ट मोस्ट आईएमपी आपको याद रखना है। ये कौन सा पार्ट है, प्रैक्टिकल पार्ट है। एंड फार्माकोपी हमेशा क्या होता है, थ्योरेटिकल पार्ट होता है। फार्माकोपिया क्या होता है, थ्योरेटिकल पार्ट होता है। आगे बात करेंगे, यहाँ जो आर्ट एंड साइंस है जो फिजिकली कर रहे हैं वो कौन करता है, यहाँ पर फार्मासिस्ट करता है। कौन करता है यहाँ पर, वो फार्मासिस्ट करता है। लेकिन यहाँ पर कोई फिजिकली परफॉर्मेंस नहीं की जाती है, तो ये तो एक बुक है। इस बुक को कौन पब्लिश करेगा, गवर्नमेंट करेगा या एनी मेडिकल सोसाइटी या फार्मास्यूटिकल सोसाइटी के द्वारा क्या किया जाता है, इसे पब्लिश किया जाता है, ठीक है ना। आगे बात करेंगे, यहाँ पर जो प्रोसेस ऑफ डिस्पेंसिंग की जो प्रोसेस हो रही है, जिसे कर रहा है प्रैक्टिकली, वो कौन करेगा, कहाँ पर होगी, वो pharmacy में होगी। वहाँ पर क्या होगी, कहाँ पर होगी, वो pharmacy के अंदर ये प्रोसेस होगी, ठीक है ना। एंड यहाँ पर डिस्पेंसिंग की कोई प्रोसेस नहीं होती है, ठीक है ना। बस एग्जैक्टली हमें क्या देता है, डायरेक्शन टू डिस्पेंसिंग। जब हम फार्माकोपिया पढ़ेंगे तो वो हमें क्या करेगा, डायरेक्शन देगा, लेकिन डिस्पेंसिंग करने के लिए नहीं बोलेगा, ठीक है ना। यदि हम डिस्पेंसिंग करने लगेंगे तो वो फार्माकोपिया नहीं कहलाएगा, वो क्या हो जाएगा, pharmacy में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बात करते हैं, सब MEDICINE को सर्व करने की बात कर रहे हैं तो वो इसमें जो MEDICINE दी जाती है पेशेंट को according to prescription of physician, physician के प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग, फिजिशियन के प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग क्या करते हैं, MEDICINE दी जाती है पेशेंट को। लेकिन यदि हम फार्माकोपिया की बात करेंगे, यहाँ पर प्रिस्क्रि यहाँ पर जो है जो MEDICINE देने की बात कर रहे हैं वो सिर्फ हमको डायरेक्शन मिलता है। डायरेक्शन किसके अकॉर्डिंग होता है, फार्माकोपिया। यहाँ पर किसके अकॉर्डिंग है, फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग है। और जब pharmacy की बात करेंगे तो उस pharmacy में जो डिस्पेंसिंग हो रही है या जो MEDICINE दी जा रही है वो किसके अकॉर्डिंग दी जा रही है, प्रिस्क्रिप्शन ऑफ डॉक्टर या प्रिस्क्रिप्शन ऑफ फिजिशियन, ठीक है ना। आगे बात करेंगे, इसमें इंक्लूड किया गया है पोटेंटाइजेशन। इसमें क्या होता है, पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस प्रैक्टिकली की जाती है, क्योंकि पोटेंटाइजेशन एक इम्पॉर्टेंट प्रोसेस होती है homeopathic pharmacy की या homoeopathy में एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो प्रोसेस होती है पोटेंटाइजेशन की, जिससे MEDICINE बनाई जाती है। एग्जैक्टली इस प्रोसेस में क्या होता है, किसी मेडिसिनल सब्सटेंस में जो मेडिसिनल पावर है वो इनएक्टिवेट फॉर्म में होता है और उस इनएक्टिवेट फॉर्म को एक्टिवेट फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए homeopathic homeopathic pharmacy में या homoeopathy में एक प्रोसेस की जाती है जिसे हम क्या बोलते हैं, potentization. Very most important process होती है। हर homeopathic medicine को बनाने के लिए हमें पोटेंटाइजेशन की प्रोसेस अप्लाई करनी होती है। तो प्रैक्टिकल हम यहाँ कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, direction how to potentize, direction हमको मिलेगा how to potentise. तो ये हमें डायरेक्शन देगी, लेकिन हम यहाँ प्रैक्टिकली उस प्रोसेस को करेंगे। तो ये कुछ डिफरेंस हैं जो एग्जाम में आपको लिखने हैं। टोटल सेवन पॉइंट्स हैं, ये आप एग्जाम में लिख सकते हैं, ठीक है।